हेलो गाइस कैसे हैं आप सब लोग तो आज हम बनाने जा रहे हैं कैडी बियर केक तो बहुत ही सिंपल है बनाना इसे तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो साथ इंच के मोल्ड में हमने यह स्पॉंज हमारा बनाया है साथे 300 ग्राम के प्रीमिक्स पाउडर से क्योंकि हमें एक केक तो 1200 ग्राम का बनाना है दूसरा इसके यह बनाने हैं और नोस भी बनानी है तो इसलिए हमने स्पॉंज थोड़ा ज्यादा मारा है इसके लिए तो यह 12 इंच का बोर्ड है इस पे हम बनाएंगे अपना केक और य आया था हमारा यह फ्लेवर पिसली बार जामोंने केक दिया था तो उनकी कंटिन्यू यही डिमांड है कि उन्हें यह फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है इसलिए वह बोस्ति सारे के इसी फ्लेवर में लेते हैं चले कोई बात नहीं वह उनकी मर्दी है वहीं कि फ्लेवर केक गए है तो उन्होंने वह सारे यही फ्लेवर में मंगाये हैं तो क्रम कोट करने के बाद इसको फिर फ्रीज में रखेंगे चॉकलेट क्रीम में यहां पर यूज कर रहा हूं और देख लिए अब इसके हम बनाएंगे एर्स तो एक्स्टर पार्ट को हमने यहां पर यूज कर लेना है और बहुत ही सिंपल है शुरू में देखने में आपको ऐसा लगेगा कि हार्ड है लेकिन जब आप देख लेते हैं एक बार टेक्नीक तो आपको समझ में आने लगता ह है पाइपिंग बैक की हेल्प से क्रीम लगा देंगे ताकि वह जो यह से थोड़े नीचे से वाइड हो जाए और उपर से पतले हो जाए तो इसको पैलेट नाइफ के हल्प से कर देंगे फ्लैट और शेप देदेंगे इक्वल ताकि यह अच्छी तरीके से उभर के आ अब शेका रहे हैं हम इतो यह डिजैन हमें कश्मन ही दिया था तो कहली बार हम इस बिआरब लग अज में थोड़ा तक लगा था लिकिन नेक्सटम अगर यह कर आएगा तो इसे हम फटाफट शुक्त बना लें यह सिलिकॉन का Scrapper है तो इससे काफी है है किसी भी शेप को देने में और इसको भी हम ट्रांसफर कर देते हैं नोज को और अपना फ्रिज में रख देते हैं तो ब्राउन जेल कलर में यूज कर रहा हूं और चॉकलेट वगर इसमें नहीं डाली है नहीं तो चॉकलेट के वज़े से कुछ और बन जाता है वो कुछ ब्लैक इशा और चॉकलेट इसा ब्राउन कलर नहीं आपाता तो यह ग्रास नोजल है ग्रास नोजल हमने यूज किये हैं और अब हम बस अपना इसको पाइप करते जाएंगे कई बार ऐसा होता है कि शुरूर में जब आप ग्रास नोजल यूज करते हो तो आपके पाइपिंग से अच्छे ग्रास नहीं निकलते हैं इसके लिए आपकी जो क्रीम हैं बहुत ज़्यादा हार्ड होनी चाहिए मतला स्टिफ होनी चाहिए और अगर थोड़ इसी भी पतली आपके क्रीम होगी तो फिर वो इस तरीके से इसमें से नहीं निकलेगा तो टेक्निक आपने देखी लिए किस तरीके से मैं अपनी क्रीम को एपलाई कर रहा हूं तो यह जो केक था यह थोड़ा सा ओवल शेप में था कुछ मतलब 3D डाइमेंशन में था यह टेडी तो अग आप नोजल से इसको मतलब अगर आप करेंगे सीधा सीधा इस तरीके से अभी मैं कर रहा हूं अगर इसी को सीधा कर देंगे तो एक फेस बन जाएगा फ्लैट फेस बन जाएगा टेडिकल लेकिन उसमें जो था थोड़ सा ओवल फेस था तो इसलिए हम बार बार इस पे जह हमें जैसा लग रहा है कि यहां से हमें थोड़ा मोटा करना है या इसकी शेप को थोड़ा और राउंड करना है तो इसलिए मैं एक्स्ट्रा क्रीम इस पे लगाए जा रहा हूं उस शेप को देने के लिए जो हम पे फोटो में आई थी तो देखे मैंने यहां पर दुबारा से फिर से इसके उपर नोजल वर्क करना शुरू किया है ताकि उपर सी जो इसका फेश है कुछ ओवल जैसा हो जाए फ्लैट जैसा ना लगे शुरू में आपको लग रहा होगा फोटो देखे कि कितना हाड केक है लेकिन कुछ नहीं है बस आपको पाइपिंग से इसको फिनिश करते जाना है एक जगे देखे हमारी भी क्रीम जो है अब नहीं आ रही है क्योंकि आज हमारा एसी नहीं चल रहा था लाइट चली गई है और इंवर्टर से बस अभी लाइट और फैन चल रहा है तो हाथ की गर्मी से देखे कितना परक पड़ता है तेंपरेचर अगर ठीक है आपके रूम का जहां आप काम कर रहे हैं ठंडा है तो बहुत हैल्प होती है इसलिए मैं कहता हूं तो फॉंडेंट की हमने आइस वगरा कट करके रखी ती तो इसको हमने लगा दिया यह मैंने आपको दिखाई नहीं क्योंकि आ नोज वगरा बनाके और बस अब हम इसे फिनिश कर देंगे स्माइली के साथ इसका फिर सब कंप्लीट हो चुका है तो आज की वीडियो बहुत ही सिंपल थी और आशागरतों आज की वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर किसी नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए गुडबाइ